नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। एक युद्ध किस तरह से सिर्फ अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति को ही नहीं, अंतर्राष्ट्रीय तमाम प्लेटफॉर्म्स और संगठनों को प्रभावित करता है, इसकी ताजा मिसाल हमें दिल्ली में देखने को मिली। जी हां, दिल्ली में। जैसा कि आप जानते ही हैं, भारत G20 को होस्ट कर रहा है, सितंबर में होना है और इसे लेकर अहम बैठक देश की राजधानी दिल्ली में 2 मार्च को हुई, जहां पर G20 से जुड़े तमाम देशों के विदेश मंत्री आए। कायदे से चर्चा इस पर होना था कि जो लाइफ टैगलाइन है कि किस तरह से एनवायरनमेंट को अच्छा बनाया जाए, उसे जनपक्षधरी बनाया जाए, लेकिन आप देखिए इस बैठक में भी चर्चा यूक्रेन, यूक्रेन युद्ध और रूस पर सैंक्शन को लेकर हुई और अमेरिका ने पूरा दबाव बनाया कि ब्राजील सहित तमाम देश इसमें अपनी सहमति दें कि वह रूस पर आर्थिक सैंक्शंस लगाने के लिए तैयार हैं। मामला सिर्फ इतना ही नहीं, 3 मार्च को दिल्ली में एक और अहम बैठक हुई, क्वाड देशों की बैठक हुई और यहां पर भी चर्चा आर्थिक साझेदारी से ज्यादा चीन को निशाने पर लेकर हुई। और इस संदर्भ में एक बहुत अहम सवाल जो मैं आपसे पूछना चाहती हूं, आप सब जानते हैं कि किस तरह से फिलिस्तीन पे इजराइल का हमला चल रहा है, पूरी दुनिया देख रही है। यूक्रेन को लेकर इतना हंगामा है, वहां पर जो लोग निशाने पे जा रहे हैं, जिस तरह से हताहत हो रहे हैं, उसे लेकर चिंता और चर्चा है। लेकिन यह इलाका, दुनिया का यह इलाका फिलिस्तीन, जहां लगातार बमबारी जारी है, जहां लगातार सीमाओं का अतिक्रमण जारी है, वह चर्चा में नहीं बनता। बहुत जरूरी है इस पर चर्चा करना। आइए हम बात करते हैं प्रबीर पुरकायस्थ से और जानने की कोशिश करते हैं कि G20 और क्वाड बैठक में क्या गुल खिला। प्रबीर, जैसा कि अभी हमने देखा कि देश की राजधानी दिल्ली में दो अहम बैठकें हुई, दोनों अंतर्राष्ट्रीय मसलों पर। सबसे पहले मैं जानना चाहूंगी आपसे कि G20 भारत होस्ट कर रहा है इस बार, सितंबर में है भारत में वो सम्मेलन, उसे लेकर जो अहम बैठक हुई, तमाम विदेश मंत्री यहाँ पर आए, उसका क्या नतीजा निकला, किस तरफ हम बढ़ रहे हैं? क्योंकि ये बहुत अहम बात है कि इतने देश G20 के जो देश दिखाई दे रहे हैं, जो गहरे नीले में वो कंट्रीज़ हैं जो जी सेवन हैं और हल्के नीले में वो देश हैं जो G20 हैं, जो भारत में सम्मेलन होने वाला है, उसमें शिरकत करेंगे।
हाँ, ये G20 की बैठक जो आप कह रहे हैं, अब फॉरेन मिनिस्टर्स की थी, अब उनकी प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर्स की होने वाली है, जो अध्यक्ष हैं देश के, उन होने वाले हैं, वो उसकी तैयारी में। तो मुख्य बात जो निकली कि इसमें सम्मेलन में G20 की बैठक में कोई कम्युनिके उसका इशू नहीं हुआ, सहमति से कोई निष्कर्ष पे नहीं पहुंच पाए और अल्टीमेटली जो बाली में भी हुआ था कि एक स्टेट ऑफ द मीटिंग का एक दस्तावेज पेश किया।
जी। हम्म। हम्म।
इसके अध्यक्ष अध्यक्ष क्योंकि भारतवर्ष में होने हो रहा है, इसलिए जयशंकर जी हमारे जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर है उन्होंने पेश किया।
जी।
तो सहमति से G20 में कोई निष्कर्ष नहीं पहुंचा, क्यों? ये सवाल हमको करनी चाहिए। पिछले उनके अध्यक्ष <coughs> देशों के अध्यक्ष भी नहीं कर पाए थे बाली में, और यहाँ दिल्ली में भी नहीं कर पाए हैं, क्यों?
हम्म।
ये सवाल है। तो मुख्य सवाल यह है यह है कि G20 का मकसद क्या है। देखिए, यूनाइटेड नेशंस है, सिक्योरिटी काउंसिल है, और भी प्लेटफॉर्म्स है। G20 बना क्यों था? G20 इकोनॉमिक और फाइनेंशियल इश्यूज के लिए फाइनेंस मिनिस्टर का प्लेटफॉर्म बना था 1998 में। 2008 में इसकी अहमियत ये थी कि बहुत बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस अमेरिका और यूरोप की बैंकिंग सेक्टर में था, जो फैल के हिंदुस्तान से लेकर तमाम देशों को भी अपने गिरफ्त में ले रहा था। उस क्राइसिस को हल करने के लिए अमेरिका, यूरोपियन जो देश है, वेस्टर्न यूरोप के जो देश है, उन्होंने सोचा हमारे अकेले के बस का नहीं है, और भी लोगों को शामिल किया है, क्योंकि बड़े इकोनॉमी सिर्फ वेस्टर्न यूरोप और अमेरिका, कनाडा नहीं है, अभी बड़े इकोनॉमीज और भी है, ब्राज़ील हो, भारतवर्ष हो, चीन हो, रशिया हो, तो इन सब मुल्कों की शिरकत में एक हम ऐसे निष्कर्ष पे पहुंचे सब मिलके जो financial crisis western banking sector में था उससे कैसे मुक्त पाए।
इस संकट से बाहर निकल पाना। जी।
तो इसके बाद ये G20 की अहमियत दुनिया की फाइनेंशियल इश्यूज को डिस्कस करने के लिए बना था।
जी।
पर इस वक्त उसको अमेरिका अपने वेस्टर्न एलाइज के साथ मिलके वो यूक्रेन को लेकर रूस विरोधी प्रस्ताव करना चाहते हैं, जो कि इकोनॉमिक इशू या फाइनेंशियल इशू की दृष्टिकोण से नहीं आना चाहिए। उसके लिए और भी दुनिया के प्लेटफॉर्म्स हैं, उसमें अब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल वही मुख्य प्लेटफॉर्म है, जहां पे क्योंकि इसमें वीटो पावर रूस और चीन के पास है, वो उसको वहां नहीं ले जाना चाहते।
हम्म। जी।
तो उनका मुख्य ये है कि हर प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करे इस वक्त रूस और चीन को अलग करने के लिए कि इनको जियो स्ट्रेटेजिक लड़ाई इनको लेकर है।
जी। जी, क्योंकि आपने ज़िक्र किया दूसरी मीटिंग भी एक हुई जो अगले दिन बैठक थी वो क्वाड देशों की थी। जैसा हमें दिखाई दे रहा है कि भारत है, ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, जापान है इसमें। तो ये जो देश हैं, ये जो क्वाड कंट्रीज़ के हैं, वहाँ तब कम से कम जो तीन तारीख को बैठक हुई, तीन मार्च को, वहाँ एक रिजोल्यूशन के तौर पर थोड़ा बहुत आगे बढ़े और वहाँ पर निशाना चीन दिखाई दिया। हम्म।
क्वाड देशों की जो बैठक है किस लिए होती है और उसका मकसद क्या है अगर देखना चाहें तो ये पैसिफिक ओशन, ये जो पूरा समुंदर है पैसिफिक ओशन, और जिसको आजकल अमेरिका इंडो पैसिफिक कहता है, उसको लेके है।
हम्म।
क्यों कि पैसिफिक ओशन की एक तरफ अमेरिका है, ये अमेरिका है, और एक तरफ चीन है।
जी। हम्म। जी।
तो ये लड़ाई जो है पैसिफिक ओशन के नाम पे मूलतः है इस एरिया को लेकर, जिसको हम, जिसमें जापान भी शामिल होता है, कोरिया, साउथ कोरिया इसमें शामिल है और दूसरे द्वीप भी शामिल है, ताइवान उसमें है।
जी।
तो मुख्य रूप से साउथ ईस्ट एशिया और ईस्ट एशिया की लड़ाई जो है वो इंडो पैसिफिक के नाम से किया जाता है। पहले ये ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और अमेरिका लेके था, अब उन्होंने भारतवर्ष को भी इसमें शामिल किया है कि उनको लगता है चीन को काउंटर करने के लिए भारतवर्ष की ज़रूरत है।
जी। भारत को भी शामिल किया है।
और क्योंकि हमारी चीन और भारतवर्ष के बीच में नॉर्दर्न बॉर्डर में काफ़ी टेंशन रहता है, बीच-बीच में हाथापाई भी होता है, इसीलिए उनको लगता है कि चीन हमारे, चीन के खिलाफ हमारे साथ भारतवर्ष भी आ सकता है और इसलिए क्वाड बना था।
जी। जी।
पर हिंदुस्तान की पहले से, भारतवर्ष के पहले से इसमें एक जो लक्ष्मण रेखा था कि इसको एक मिलिट्री पैक्ट हम नहीं बनाएंगे, हम इसको दूसरे तरह से देखना चाहेंगे, तो हम उसमें मिलिट्री एक्सरसाइजेस पे तो हम शामिल होते हैं, पर एक मिलिट्री पैक्ट का स्वरूप इसको भारतवर्ष देना नहीं चाहता।
हम्म।
उसको अभी भी एक हिसाब से अलग अपना अस्तित्व बचाने की आ, कोशिश रहती है।
कोशिश चल रही है। जी।
और कोशिश क्या, एक लक्ष्य उनका हमेशा रहा है कि अलग अगर हम रहेंगे तो हमारी भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बढ़ेगा।
हम्म। बार्गेनिंग पावर भी बढ़ती रहेगी।
तो मिलिट्री पैक्ट में इसको कन्वर्ट नहीं किया भारतवर्ष ने कभी। सामरिक exercises, military exercises, naval exercises किए हैं, हर काफी देशों के साथ भारतवर्ष ने किया है, पर ये इसके इसको एक मिलिट्री दिशा न देने से अभी इसके बाद एक ऑक यूएस पैक्ट हुआ था, आपको याद होगा।
हम्म।
इसमें यूएस, और ऑस्ट्रेलिया मिलके वो एक मिलिट्री पैक्ट है। तो उसको चीन को घेरने के लिए वो मिलिट्री पैक्ट उसमें
हम्म हम्म। लेकिन सारा लक्ष्य यही है कि सब चीन पर निशाना हो।
दिशाना चीन को आइसोलेट करे और मिलिटरीली उसको यहाँ तक ये ये पूरा इलाके में आप अपना अपना अस्तित्व कहें या अपना प्रभुत्व कहें, उसकी बढ़ाने की कोशिश, ये लड़ाई है क्वाड की।
जी।
पर क्वाड में हिंदुस्तान, भारतवर्ष इसमें शामिल तो है, चीन के खिलाफ बात करने में कोई दिक्कत नहीं है, पर इसको मिलिट्री स्वरूप देना, इसका एक मिलिट्री रूप देना, ये अभी तक हम शामिल नहीं हुए।
हम्म। जी।
इसलिए चीन विरोधी बातचीत तो हम करेंगे, क्योंकि हमारे जो कहा एक कॉन्फ्लिक्ट चीन के साथ है, पर यह भी सही है कि चीन हमारा अभी भी सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर में से है।
हम्म। जी।
तो इसीलिए चीन के बिना हमारा अर्थनीतिक नुकसान भी काफ़ी होगा, वो हम जानते हैं।
चीन दुनिया में। हम्म। जी।
जो जापान भी जानता है, जो साउथ कोरिया भी जानता है, यही अमेरिका का प्रॉब्लम है।
जी।
अमेरिका भी चीन का एक बहुत बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है, पर लक्ष्य यही है कि इसको चीन को कैसे अलग किया जाए, कैसे आइसोलेट किया जाए।
ट्रेडिंग पार्टनर है। जी जी। हाँ। जी।
क्वाड का रेजोल्यूशन उस दृष्टिकोण से देखेंगे, पर मिलिट्री एक उसका कोई नतीजा आगे होने वाला है।
आगे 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 नहीं बढ़े। प्रवीण, मैं दोबारा आपको G20 की तरफ ले चलती हूँ, जो बैठक हुई आ, मार्च में यहाँ पर, उसमें बहुत साफ अमेरिका ने कहा कि चौदह देश G20 से सैंक्शंस के पक्ष में हैं, लेकिन हमें जो दुनिया का नक्शा दिखाई दे रहा है और हमारे दर्शक भी देख सकते हैं इस नक्शे में, सिर्फ जो हरे प्रदेश हैं वहां पर उन्होंने सैंक्शन लगाया दुनिया के लेवल पर, और इसमें इस बैठक में उन्होंने ब्राजील से भी अमेरिका ने अलग से बैठक की। सैंक्शंस में कहाँ है दुनिया? अमेरिका की बात मान नहीं रही।
अगर देखें दुनिया के तौर पे बड़े देशों की अगर देखें तो बहुत कम बड़े देश इसमें शामिल हुए जो नेटो के शिरक, जिसमें नेटो के शिरकत वो नहीं करते हैं। है यहाँ पर जापान, साउथ कोरिया, न्यूजीलैंड ऐसे देश भी शामिल है जो G20 में नहीं है।
जी।
पर जो तस्वीर है वो साफ बताता है कि पूरे लैटिन अमेरिका में कोई देश इसके साथ नहीं, सैंक्शंस के साथ नहीं, पूरे अफ्रीका से कोई देश सैंक्शंस के साथ नहीं है। ये बताता है कि पूरा साउथ ईस्ट एशिया सैंक्शंस के साथ नहीं है। देखिए ये पूरा साउथ ईस्ट एशिया की जो इलाका है ये भी आता है, ये सैंक्शंस के साथ नहीं है।
जी।
तो बहुत चंद देश सैंक्शंस में शिरकत किए हैं और ये बताता है कि ख़ास तौर से जिसको हम एक ज़माने में नॉन अलाइंड दुनिया कहते थे, उस शिरकत में शामिल नहीं है। इस पर बहुत सारे देश ये बात कहने के लिए तैयार है कि रूस को यूक्रेन पे अटैक नहीं करना चाहिए था, ये कहने के लिए तैयार है, पर सैंक्शंस में शिरकत करने के लिए वो तैयार नहीं है।
जी।
क्यों?
क्योंकि लगता है sanctions का हथियार अमेरिका और वेस्टर्न यूरोप के चंद देश दुनिया पे काफ़ी कर चुके हैं। और अगर आप देखें तो ये और भी चित्र है जो बताता है अमेरिका कितने देशों पर अपने तरफ़ से सैंक्शन लगा चुका है।
जी। जी। हम्म। जी।
अब देखेंगे अफ्रीका के कितने देशों पर sanctions लगा चुके हैं।
जी।
लैटिन अमेरिका को निकारागुआ, वेनेजुएला, क्यूबा इस पर सैंक्शन लगा हैटी सैंक्शन लगा चुके हैं।
हैटी हम्म हम्म।
तो यहाँ पर चीन पे ऊपर तो है ही, रूस पर तो है ही, इराक, ईरान इस पे ऊपर सैंक्शन है, अफ़गानिस्तान पर sanctions है इस वक्त।
जी।
तो दुनिया की इतने मुल्कों के ऊपर sanctions लगाना ये उनकी एक तरफा कदम है। इसमें कोई यूनाइटेड नेशंस पे पास नहीं गए, कहा कि हमारे पास फाइनेंशियल पावर है, हम चाहे जिसको ऊपर sanctions लगा सकते हैं, लगा, लगाना चाहते लगा सकते हैं।
हम्म। जी।
एक हिसाब से ये एक युद्ध की एक फॉर्म है।
हाँ।
इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक भी sanctions अंतर्राष्ट्रीय तौर पे एक युद्ध का हिस्सा है।
युद्ध और आप देखिए, अगर मैं दर्शकों से चाहूँगी कि वो देखें कि ये नक्शा जहाँ पर अमेरिका के sanctions हैं, और अब आप जाइए ये नक्शा, तो आपको दिखाई दे जाएगा कि जो सबसे ज्यादा भुक्तभोगी रहे हैं अमेरिका के sanctions के, वो दोबारा क्यों मानेंगे कि आप रूस पर सैंक्शन लगाइए। तो दोनों नक्शे बहुत कुछ कहानी कह रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति के बारे में।
या आ बैल मुझे मार, वो क्यों करेंगे? और आर्थिक पावर्स अगर अमेरिका को देंगे तो कल उनके ऊपर भी इस्तेमाल होगा, उनको साफ ये बात मालूम है। तो ये तो साफ है कि जो दुनिया पर उनका एक वक्त बोलबाला था, सामरिक रूप से, मिलिट्री रूप से, वो तो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है, वो सही है, क्योंकि पुराने कॉलोनियल पावर्स नहीं रहे।
जी।
कॉलोनियल पावर्स को आज कोई पूछता नहीं है, फ्रांस, इंग्लैंड, हालांकि इसके पास, उनके पास न्यूक्लियर वेपन्स है, पर न्यूक्लियर वेपन्स बनाना इतना दिक्कत की बात नहीं है, वो नॉर्थ कोरिया ने दिखा दिया है।
जी।
तो अब लगता है कि उनकी पुरानी कॉलोनियल पावर्स की चलती नहीं है, तो नया उसमें जो है साम्राज्यवाद का जो कहे के नुमाइंदा क्या लीडर है वो अमेरिका है।
जी।
और वो छड़ी दुनिया पर घुमा रहा था 1990 में, क्योंकि सोवियत यूनियन के पतन हो गया था, उनको लगा दुनिया का बागडोर उनके हाथ में सिर्फ है इस वक्त, को चाहे जिधर चले उधर चला सकते, पर अभी भी उनकी फाइनेंशियल बागडोर अमेरिका के हाथ में है।
जी।
डॉलर दुनिया की रिजर्व करेंसी है और उनकी फाइनेंशियल सिस्टम जो है बैंक्स, वो अभी भी स्विफ्ट सिस्टम जो कि इस वक्त अमेरिका के हाथ में है, हालांकि वो बेल्जियम की कंपनी थी, वो इस वक्त अमेरिका में हाथ में है।
जी।
उनको लगता बैंक फाइनेंस के ज़रिए हम दुनिया में अपना डंडा चला सकते हैं।
जी।
पर अब जो आके आया है कि पता चला कि दुनिया उनके साथ इन चीज़ों पे इसीलिए नहीं है कि sanctions की युद्ध जो है इस वक्त रूस और चीन पे जब चलेगा तब मालूम पड़ेगा सचमुच ये आधिपत्य, दुनिया की आधिपत्य, फाइनेंशियल आधिपत्य क्या अगले 10 साल, 15 साल, 20 साल अमेरिका के हाथ पे रहेगा या नहीं रहेगा।
दुनिया के लिए, हाँ। जी। जी।
उसकी लड़ाई यूक्रेन का है, लड़ाई है और चीन का भी है।
जी। जी, आपने यूक्रेन की बात की, मैं चाहूँगी दर्शकों को तुरंत संक्षेप में ये नक्शा दोबारा दिखाएँ, क्योंकि यूक्रेन में युद्ध चल रहा है और ये ताज़ा स्थिति है 2 मार्च पर किस तरह से जिसको लेकर सारा हंगामा दुनिया के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे आर्थिक संगठन जो बने हैं उनमें भी यही इलाका चर्चा में है।
देखिए, लड़ाई तो एक साल के ऊपर हो गया, अभी चल रहा है।
जी।
उस वक्त निर्णायक लड़ाई उस तरह से कुछ दिख नहीं रहा है यूक्रेन में होने वाला है और यह हो रहा है, पर इस वक्त लड़ाई बखमुत की है। और अगर बखमुत जो लगता है शायद वो पंद्रह दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीना में रूस और डॉनबास के जो मिलिशियाज इसमें लड़ रहे हैं उसके हाथ में चला जाएगा, तो हो सकता है डॉनबास रीजन जो है, जो ये पूरा डॉनबास रीजन है, तो वो अभी लुगांस्क उनके पास पहुंच ही चुका है, डॉनबास रीजन शायद पूरा उनके हाथ में चला जाएगा। तो एक मुख्य लक्ष्य जो था डॉनबास को लेके वो रशिया का पूरी हो जाएगी। पर लड़ाई तभी खत्म होगी जब लड़ाई खत्म करने के लिए रूस यूक्रेन तैयार होगा। यूक्रेन तभी तक तैयार नहीं होगा जब तक नेटो से उनको मिलिट्री, अमेरिका मुख्य उसमें है, पर नेटो के तरफ से उनको पैसा और उनको मिलिट्री सपोर्ट मिल रहा है।
नेटो और अमेरिका, जी। जी।
जो मुख्य चीज पिछले दिनों में खुल के आया है कि उनका जो कहते हैं जो दूरगामी अस्त्रों की मार जो है उसका बागडोर नेटो के हाथ में है। यूक्रेन खुद उसको कहा कि हमको अगर आप लंबे लॉन्ग डिस्टेंस वेपन्स आप देंगे, पर आपके पास तो बागडोर रहेगा, बटन हम दबाते हैं और तो सब निर्णय तो आप ही करते हो। तो उससे साफ हो गया कि नेटो इसमें सिर्फ ना कि अस्त्र वगैरह दे रहा है, पर नेटो पूरी तरह से रणनीति, कूटनीति, सिर्फ इतना ही नहीं, मिसाइल्स की मार कहाँ होगा ये भी बता रहा है।
जी। सारी रणनीति और कूटनीति सब तय कर, अस्त्र नीति, हम्म।
उसका पूरा मिलिट्री कंट्रोल जो है नेटो के हाथ में है।
जी। जी।
और सबसे बड़ी बात इसमें जो है कि नेटो में हाथ सिर्फ नहीं है, आज की तारीख पे पिछले 12 महीने में अमेरिका नेटो शक्तियों ने मिलके, ख़ासतौर से अमेरिका, जितना मिलिट्री रसद, जितना मिलिट्री एड दिया है यूक्रेन का, वो रशिया की पूरी एक साल की डिफेंस बजट से ज़्यादा है।
ज्यादा है, जी।
तो ये साफ है, जब हम कहते आए हैं नेटो और रूस के बीच में लड़ाई है, हो रहा है यूक्रेन पर। सवाल ये है कि शांति दुनिया को चाहिए, क्योंकि न्यूक्लियर आर्म्स वगैरह दोनों देशों पे है, नेटो के पास है, रूस के पास भी है।
सारे समझा समझौता भी रूस ने, हाँ,
वो समझौते जितने थे वो इस वक्त डगमगा रहे हैं।
डगमगा रहे हैं, हम्म,
तो इसको लेके दुनिया की सबकी चिंता होनी चाहिए, शांति कैसे हो। पर सवाल है अगुवाई करने के लिए इसमें कोई देश शामिल इस वक्त तैयार।
तैयार नहीं। बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर, और मुझे लगता है कि ये लगातार चर्चा में बना ही रहेगा जब तक युद्ध चल रहा है। हमें और आपको शांति के लिए देखना ही पड़ेगा इस तरफ।
शांति के लिए, जंग के लिए।
जी शुक्रिया। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है कि जब दुनिया में एक अहम युद्ध चल रहा है, बड़ा युद्ध चल रहा है जिसमें नेटो शिरकत कर रहा है और निशाने पे तमाम और देश हैं, तब कुछ भी और सोच पाना, कुछ भी और पहलकदमी हो पाना बहुत मुश्किल है। और शायद इसीलिए बहुत ज़रूरत है कि शांति की दिशा में कदम उठें, पहलकदमी हो, जिसकी फिलहाल कोई आस नहीं दिखाई दे रही। और बहुत ज़रूरी है कि तमाम खबरों की सही सही पड़ताल होना, जिसकी कोशिश हम आपके साथ मिलकर करते हैं। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।